नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। आइए सुनते हैं शुक्लवाणी का पहला भाग। हालांकि इससे पहले हमने एक पार्ट जो है वो इसका कर लिया है, जिसमें हमने काल विभाग को रखा था, लेकिन आज हम बिल्कुल शुरुआती प्रकरण एक सामान्य परिचय इसमें आपके बीच में लेकर आए हैं, जो है वीरगाथा काल संवत 1050 से लेकर के 1375 तक का जो समय रहा, ये रहा आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। अब बात आती है कि इन्होंने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास को जो अध्याय रहे हैं उनको क्या नाम दिया है, तो ये है प्रकरण। तो इनका जो पहला प्रकरण है देखिए वो है सामान्य परिचय। सामान्य परिचय में इन्होंने आदिकाल के बारे में एक सामान्य सा जानकारी दी है कि क्या-क्या इस अध्याय में रहने वाला है। तो यहाँ पर पहली चीज लिखी है कि प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना जा सकता है। अगर हम किसी भी एग्जाम के तैयारियां कर रहे हैं तो ये वाली लाइन जो है बहुत बार पूछी जाती है एग्जाम में कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस अवस्था से हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना। तो हमें यहाँ पर सिंपली इतना याद रख लेना है कि प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से हिंदी साहित्य का आविर्भाव आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना। दूसरी लाइन कहते हैं कि उस समय जैसे गाथा कहने से प्राकृत का बोध होता था। तो हमारा प्रश्न यहीं पर बन जाता है कि गाथा का मतलब है कि प्राकृत, गाथा प्राकृत का अपना छंद रहा है। गाथा भी कहते हैं इसे, लेकिन इसके साथ ही साथ इसे गाहा भी कहा गया है। वैसे ही ये कह रहा है कि दोहा या दूहा कहने से अपभ्रंश या प्रचलित काव्य भाषा का पद्य समझा जाता था। यहां पर कहने का अभिप्राय क्या है कि उस समय गाथा कहने से, कि पहले समय में जिस तरीके से हमें गाथा कहने से प्राकृत का बोध होता था, वैसे ही दोहा या दूहा कहने से अपभ्रंश या प्रचलित काव्य भाषा का पद्य समझा जाता था। तो ये बात याद रखनी है यहां पर कि अपभ्रंश का अपना जो छंद रहा, प्रिय छंद जो था वो था दोहा यानी कि दूहा। नेक्स्ट आता है अपभ्रंश या प्राकृताभास हिंदी। यहां से एक और प्रश्न बनता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपभ्रंश के लिए क्या नाम दिया, तो यह है प्राकृताभास हिंदी के पद्यों में सबसे पुराना पता, पद्यों का सबसे पुराना पता तांत्रिक और योगमार्गी बौद्धों की सांप्रदायिक रचनाओं के भीतर विक्रम की 7वीं शताब्दी के अंतिम चरण में लगता है। बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है ये यहाँ पर कि जो अपभ्रंश भाषा है इसकी जानकारी हमें कहाँ पर मिलती है सबसे पहले, तो इसने जो बौद्ध रहे हैं इनको तांत्रिक और सांप्रदायिक कहा है। यहाँ से ये भी प्रश्न बन जाता है कि बौद्ध जो अपने आपके रचनाकार रहे बौद्ध कौन थे? जो सिद्ध थे। इनमें सबसे पहले बोला इसने कि सबसे पहले सिद्धों में ही हमें इस प्रकार की प्राकृताभास हिंदी का पता चलता है। तो कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि हिंदी का जो प्राचीन रूप है हमें किस किसकी बानियों में मिलता है, तो सिद्धों की बानियों में, यहीं से आपने ये याद रख लेना है। और किसने सिद्धों और नाथों को सांप्रदायिक कहकर विरोध किया, तो ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ही होंगे। नेक्स्ट आता है हिंदी साहित्य का आदिकाल, संवत 1050 से लेकर के 1375 तक, अर्थात महाराजा भोज के समय से लेकर हमीर देव के समय के कुछ पीछे तक माना जा सकता है। तो यहाँ पर इन्होंने सिंपली क्या बताया कि जो आपका आदिकाल है उसकी समय सीमा ही इन्होंने इसमें रखी है। तो यहाँ पर राजा भोज जो रहे हैं उनसे लेकर के हमीर देव के समय तक का जो समय माना इसने, वही आपका आदिकाल का समय रहा। यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन अगली भी है, देखिए, अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति के उपरांत जब मुसलमानों की चढ़ाइयों का प्रारंभ होता है तब से हम हिंदी साहित्य की एक प्रवृत्ति, हिंदी साहित्य की प्रवृत्ति एक विशेष रूप में बंधती हुई पाते हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहाँ पर है। कई बार ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि आदिकाल को अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति का, अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति किसने कहा, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना है कि ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा। नेक्स्ट आता है राजाश्रित कवि और चारण, जिस प्रकार नीति, श्रृंगार इत्यादि के फुटकल दोहे राजसभाओं में सुनाया करते थे, उसी प्रकार अपने आश्रयदाता राजाओं के पराक्रमपूर्ण चरितों या गाथाओं का वर्णन भी किया करते थे। यही प्रबंध परंपरा रासों के नाम से पाई जाती है, जिसे लक्ष्य करके इस काल को हमने वीर गाथा काल कहा है। तो अब बात आती है यहाँ पर नामकरण की, कि इस वाले भाग में इन्होंने नामकरण भी इसका सुझाया कि इसको जो नाम है देखिए वीर गाथा काल होना चाहिए, कि जो राजाओं के आश्रय में जो कवि रहते थे, जिसको हम चारण भी कहते थे या भाट भी कहा जाता है उनको, वो जो नीति और श्रृंगार इत्यादि के फुटकल दोहे राजसभाओं वगैरह में सुनाया करते थे, उसी प्रकार अपने आश्रयदाताओं और राजाओं के पराक्रमपूर्ण चरित्रों या गाथाओं का वर्णन भी वो करते थे। ठीक है, तो ये राजाओं और की जो परि, पर, राजाओं की जो पराक्रमपूर्ण जो बातें रहीं, जो गाथाएँ रहीं, उसको ही इसने बोला कि वही धीरे धीरे क्या चला, रासो बना। तो रासो के नाम से मिलती है और इसी को आधार मान करके इन्हें, इन्होंने आदिकाल को नाम क्या दिया, वीर गाथा काल नाम दिया है। महत्वपूर्ण है ये लाइन और इससे प्रश्न पूछा गया है। और जितनी भी यहाँ पर चीजें हैं देखना, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास के आधार पर ही हैं ये, तभी हमने इसका नाम भी शुक्ल वाणी ही रखा है। तो आप देखेंगे जो जो लाइनें यहाँ पर रहेंगी उससे आपको प्रश्न बना के भी याद रखने की जरूरत नहीं है, या आप सिंपली इसको देख सकते हैं, प्रश्न बनाने पड़ेंगे आपको, इनको खुद बनाइए तब ज़्यादा अच्छा आपके लिए रहेगा। हालांकि लास्ट में हमने इसमें रखे हैं, तो अगर आप इससे भी ज़्यादा और बेहतर तरीके से इसकी एक्सप्लेनेशन चाहते हैं या एक एक चीज़ को हम आराम से करें तो आप हमारे लाइव सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत जल्द हम शुक्ल वाणी का एक लाइव सेशन करेंगे जिसमें हमारे लगभग जितने भी इसमें चीज़ें रहने वाली हैं, जितने भी शुक्ल का इतिहास है उस सबको हम अपने लाइव सेशन में रखेंगे, क्योंकि यूट्यूब में लाइव आने का मौका बहुत कम मिल रहा है, एक एग्जैक्टली समय हमें नहीं मिल पा रहा है लाइव क्लासेस की वजह से ही। तो आप जो हैं आप हमारा लाइव क्लास में भी आ सकते हैं, जहां पर हम शुक्ल वाणी को एक बार फिर से अच्छे तरीके से व्याख्यायित प्रश्नों सहित करेंगे, लेकिन इसमें हम प्रश्नों को ज़्यादा नहीं देखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, इस काल की जो सामग्री प्राप्त है उसमें कुछ तो असंदिग्ध है और कुछ संदिग्ध है। असंदिग्ध सामग्री जो कुछ प्राप्त है उसकी भाषा अपभ्रंश अर्थात प्राकृताभास हिंदी है। तो यहाँ पर ये कहते हैं कि जो आदिकाल रहा देखिए इसकी सामग्री प्राप्त है, कुछ उसमें असंदिग्ध है कुछ संदिग्ध है। तो जो असंदिग्ध थी जिसके बारे में मतलब जो चीज़ें हमें प्राप्त हैं वो ये कह रहा है कि वो प्राकृताभास हिंदी में रहा। इसके अलावा यहाँ पर अपभ्रंश या प्राकृताभास हिंदी का अभिप्राय ये है कि यह उस समय की ठीक बोलचाल की भाषा नहीं है। जिस समय की इसकी रचनाएं मिलती हैं यह उस समय के कवियों की भाषा है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण यहाँ पर है कि हिंदी का अभिप्राय यह है कि उस समय की ठीक बोलचाल की भाषा नहीं थी वो, लेकिन जिस समय इसकी रचनाएं मिलती हैं वह यह उस समय के कवियों की भाषा है, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। नेक्स्ट है, अपभ्रंश के जो नमूने हमें पद्यों में मिलते हैं वह उस काव्य भाषा के हैं जो अपने पुरानेपन के कारण बोलने की भाषा से कुछ अलग बहुत दिनों तक आदिकाल के अंत तक क्या उसके पीछे तक पोथियों में चलती रही। तो ये कह रहे हैं कि आदिकाल में जो आपका अपभ्रंश रहा ये आदिकाल के अंत तक जो है वो चलती रही अपभ्रंश। नेक्स्ट है, अपभ्रंश की यह परंपरा विक्रम की पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य तक, एग्जैक्टली इसने बोला कि पंद्रहवीं शताब्दी का जो मध्य भाग रहा वहां तक अपभ्रंश का समय रहा। तो ये चीज आपको यहां ध्यान में रख लेनी है। कवि विद्यापति ने दो प्रकार की भाषा का व्यवहार किया है। तो अब इसी प्रकरण में ही इन्होंने देखना विद्यापति के बारे में एक लाइन ही कह दी है, जहां पर यह कह रहे हैं कि उन्होंने दो प्रकार की भाषा को अपनाया, एक थी पुरानी अपभ्रंश भाषा और दूसरी है बोलचाल की देशी भाषा। विद्यापति ने अपभ्रंश से भिन्न प्रचलित बोलचाल की भाषा को देशी भाषा कहा। किसको कहा? अपभ्रंश से जो हटके थी उस भाषा को उसने देशी भाषा कहा। अतः हम भी इसी अर्थ में इस शब्द का प्रयोग कहीं-कहीं आवश्यकता अनुसार करेंगे। तो यहीं से हम मानते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो देशी भाषा अपना एक इन्होंने नाम रखा है देखना, साथ ही साथ आप देखेंगे देशी भाषा के अंतर्गत इसने आठ ग्रंथों को रखा है। तो ये जो देशी भाषा शब्द है ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने विद्यापति से ही लिया है, यहां पर ये इन्होंने स्वयं स्वीकार किया है। तो आदिकाल के सामान्य परिचय में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने फिलहाल इन्हीं चीजों को रखा है जो बहुत ही महत्वपूर्ण अंश हैं। इन्होंने सिर्फ दो पेजेस में या तीन पेजेस में आदिकाल को रखा है। आपके हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में आपको मिल जाएगा, आपके पास किसी भी पब्लिकेशंस की बुक होगी तो उसमें आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी।
तो मैं समझता हूं अब आपको सिलसिलेवार करके आचार्य रामचंद्र शुक्ल की वीडियोस जो हैं वो मिलती रहेंगी शुक्लवाणी की। तो सामान्य परिचय छोटा सा था, इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हमने यहाँ पर रखे हैं, इनको एक बार देख लेते हैं। शुक्ल ने हिंदी साहित्य का आविर्भाव कब से माना है? तो प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ये हिंदी साहित्य का आविर्भाव मानते हैं। या फिर दूसरा प्रश्न है, देखिए, गाथा कहने से किस भाषा का बोध होता था? हमने जानबूझकर यहां पर जो पहले ये वाला प्रश्न ही रखा है कि जो अपभ्रंश का चैप्टर है, लेकिन हमने इसमें गाथा के बारे में रखा है क्योंकि ये प्रश्न बन सकता है यहां से। तो गाथा कहने से प्राकृत का बोध होता था, अर्थात प्राकृत का जो मुख्य छंद था वो गाथा या गहा रहा है। दूसरा प्रश्न आता है इसके बाद तीसरे नंबर पर, अपभ्रंश के प्राचीनतम नमूने कहां से मिलते हैं? तो ये थे योगमार्गी बौद्धों व तांत्रिकों में, सिद्धों व नाथों की रचनाओं से। अपभ्रंश का मुख्य छंद क्या है? तो अपभ्रंश का जो मुख्य छंद था ये था दोहा या दूहा। आगे हम विस्तार से जानेंगे कि ये किसमें मिलता है। ये जो आचार्य रामचंद्र के शुक्ल के अनुसार जानेंगे तो वो कौन सा हो जाता है, ये हो जाएगा आपका जोइंदु या योगिंदु। लेकिन सर्वमान्य मतानुसार जो आप अपभ्रंश का जो मुख्य छंद रहा या जो सिंपली हम जिसको कहते हैं कि जो आपका कड़वकबद्ध परंपरा रही, ये किससे रही? स्वयंभू से रही। ये आगे आदिकाल में हम अच्छे तरीके से इसको देखेंगे। हिंदी साहित्य का आदिकाल शुक्ल ने किन दो शासकों के समय के मध्य माना है? तो यहां पर महाराजा भोज के समय से हमीर देव के समय के कुछ पीछे तक इन्होंने माना है। अगला प्रश्न है, किस परंपरा को आधार मानकर शुक्ल ने वीर गाथा काल नाम दिया? तो इसने रासो परंपरा, जिसमें कवियों ने अपने आश्रयदाताओं के वीरता और पराक्रमपूर्ण चीजों को रखा है, वही इसने रासो साहित्य माना। प्राकृताभास हिंदी के पद्यों का सबसे पुराना पता कब से चलता है? यह है विक्रम की सातवीं शती के अंतिम चरण से। आदिकाल की किस सामग्री की भाषा प्राकृताभास हिंदी रही? तो जो असंदिग्ध थी, मतलब जिसके बारे में हमें थोड़ा बहुत जानकारी उपलब्ध रही। विद्यापति ने अपभ्रंश से भिन्न प्रचलित बोलचाल की भाषा को क्या कहा है? तो ये थी देशी भाषा, जिसको विद्यापति ने देसिल बअना नाम दिया है। शुक्ल ने देशी भाषा शब्द किस से ग्रहण किया? तो यहां पर आपको याद रख लेना है विद्यापति। तो यही था आदिकाल के सामान्य परिचय के अंतर्गत, जिसको आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने वीर गाथा काल नाम की संज्ञा दी। और इस प्रकरण में इतना ही था। और I hope कि आप सब लोगों ने इस छोटे से सेशन को एक बार फिर से एंजॉय किया होगा। तो अगर ये आपको प्रयास अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट जो है वो लाते रहेंगे। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर भी बता सकते हैं, या फिर आप हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। जल्द मुलाकात होगी अगले भाग के साथ। तब तक बने रहिए Hindi Sahitya Warta के साथ। शुक्रिया। जय।